आज हम चैप्टर नुम्बर 12 में सेकिंड लास लेक्चर बेटे डिसक्स करेंगे और इस लेक्चर में हम ऑक्सिडेशन और रिडक्षन रियक्शन पढ़ेंगे ल्डि हाइट की टोन्स का और उससे पहले हम एक एडिशन पढ़ेंगे एडिशन ओप अलकोहल की उमीद करता हूँ बेटा इससे पहले आपने जितने भी लेक्चर लिये हैं उनमें आपने उनकी रियक्शन की प्रैक्टिस भी की होगी और सीखा भी होगा आपने जब तक बेटे आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपको ये रियक्शन कभी भी नहीं आएंगे तो practice एक necessity भी है और basic required भी है अगर आप chemistry में good marks लेना चाहते हैं, अच्छा score करना चाहते हैं तो मेरी suggestion है आप लोग के लिए जब तक ये covid की situation है, जब तक vacations हैं बेटा आप इसमें ज्याद़ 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 प्रैक्टिस करें ज्याद़ ज्याद़ प्रैक्टिस करके आपको फाइदा ही होगा, एक तो revision होगी, दूसरा आपको exam में helping मिलेगी तो बिटे lectures की तरफ आते हैं, lecture number 9 आज हम business करने जा रहे हैं, जो कि हमारे chapter number 12 का second last lecture है इंशाला lecture number 10 में हम इस chapter को खतम करेंगे, और फिर कुछ में questions आपके जिमें लगाऊंगा, वो आप solve करेंगे और हमें वो assignments की सूरत में send करेंगे बिटे lecture number 9 में, lecture number 9 स्राट करने से पहले हमें aldehyde और ketones की बहुत सारी बातों के बारे में जो हमने सीखी हैं, उसे revise भी करना है और आपको याद होगा कि इस chapter का नाम ही aldehyde और ketones था, इसमें हमने carbonyle compounds के बारे में सीखा कि aldehyde और ketones carbonyle compounds होते हैं, C double bond O group होता है इसके अंदर प्लस फिर हमने इनकी preparations discuss की बटे, फिर हमने इनकी reactions पड़े, एक reaction हमने पड़ा, nucleophilic addition reaction जो के हमने दो catalyst की मुझूदगी में किया, पहले हमने base की मुझूदगी में किया, जिसमें हमने aldol condensation और ketonizarro reactions पड़ा, फिर हमने acid की मुझूदगी में reaction किया, acid की मुझूदगी में ह different 2-4 dnpH hydrazine fenyl hydrazine इसके addition पढ़ी आज हम बैटे addition पढ़ेंगे eldehydr kitons में alcohols की तो बैटे alcohols की जब भी addition की जाती है eldehydr में या kitons में तो उसके नतीजे में हमें दो products मिलती हैं जिसका नाम hemiacetal और acetal कहलाता है अब हम देखेंगे यह AIMYCITAL और ECITAL होता क्या है बटे तो ये वाला आर्टिकल Short Questions के लिहाँ से important है exam में बेटा इसमें Short Question बनता है कि AIMYCITAL और ECITAL आपने बनाना कैसे है तो मचे सबसे पहले हम ECITAL FORMATION पढ़ ले ते हैं formation के लिए हम लिखते हैं formation of sorry पहले हम पढ़ेंगे hemiacetal formation of formation of hemiacetal hemiacetal बैटे इस reaction करने के लिए आप formaldehyde या acetaldehyde ले सकते हैं हम इसमें acetaldehyde ले ले लेते हैं acetaldehyde का formula होता है H3C C double bond OH this is the formula of acetaldehyde इसी acetaldehyde में हम addition करने जा रहे हैं alcohol की तो बैटे हम ethyl alcohol की addition कर लेते हैं methyl के भी हो सकती है methyl alcohol ले लेते हैं alcohol का formula होता है इस पे partial negative charge है तो definitely बैटा यह जो partial negative charge है यह negative oxygen है यह attract करेगा किसको hydrogen को अपनी तरफ जब यह attraction होगी तो definitely यह जो bond है बैटे यहाँ पे shift होगा तो इसके नतीजे में हम यह product और यह जो oxygen है oxygen non-pair carry करता है जब oxygen non-pair carry करता है definitely इस पे negative charge है तो यह negative species लाइक करेगी कार्बोनाईल कार्बन के कार्बन पे add होने के लिए तो बैटे इसके नतीजे में जो हमें product मिलेगी product का होगी H3C H3C C यह H उपर आजेगा बैटा OH यह वाला O और यह H OH नीचे O C2H5 ठीक है इसका नाम होगा बैटे Hemiacetal Hemiacetal यह इस product का नाम है फिर हमने क्या करना है इस हemiacetal को convert करना है Acetal के अंदर तो हम लिख सकते हैं convert convert hemiacetal hemiacetal to acetal इसको बैटे convert करने के लिए आप Hemiacetal लिखके उसमें दुबारा Ethyl alcohol की addition करवा दें जब Ethyl alcohol की addition हो जाएगी H3C COH again O C2 H5 H plus again Ethyl alcohol H O C2H5 this is Ethyl alcohol लेकिन Acetal बनाने के लिए बैटे हमें इसमें HCL भी add करना पड़ेगा Dry HCL Dry HCL का मतलब यह होता है कि इसमें कोई water वगेरा मुझूद ना हो तो जैसी आप HCL add करेंगे HCL की additions से बैटे जैसी ही HCL add होगा तो यहां से ना water release हो जाएगा मतलब HCL वैसे भी dry है मारे पास और जब आप HCL की मुझूददद़ी में alcohol add कर देते हो हमें एसी टाल के अंदर तो water release हो जाएगा यह water release आप खुद देखें जब water release हो जाएगा जो remaining product होगी remaining product को मैं लिख देता हूँ remaining product होगी हमारे पास H3C H3C ये वाला H3C ये C H O C2 H5 नीचे भी बेटे आएगा O C2 H5 यहां से water release हुआ ये O C2 H5 ये O C2 H5 plus H2O plus H2O इसका नाम है बेटे S C-TAL इसकी बहुत सारी applications भी हैं क्योंकि applications हमसे demand नहीं कर रहा हो तो इस वज़े से बेटे हम नहीं चाहेंगे कि हम अपना time waste करें इसकी applications में जाने के लिए आपने सिर्फ ये reaction याद करना है आपने ये तियार करना है कि एसी टाल बनता कैसे है एसी टाल की formation कैसी होती है ठीक है एक इसमें ख्याल ये रखना है इसमें ये बेटा कि जब ये reaction करवाया जाता है लैब में तो alcohol और HCL should be dry आपने alcohol और HCL dry form में लेना dry form का मतलब ये है कि water इसमें से विलकुल भी ना हो water ना हो ठीक है अगर आप इसी reaction को reverse कर देते है मतलब कि एसी टाल और water का दुबारा reaction करवा दे तो इसके नतीजे में हमें ये एसी टाल मिलेगा इसी बिटा ये एक method और given है एक एसी टाल एक तरीके से और भी आप बना सकते है वो भी मैं आपको बता देता हूँ वो भी आप note कर लीजेगा बेटा कि एसी टाल आप कैसे बनाते है एसी टाल बनाने के लिए ये दोनों में से वो आपकी choice है अगर आप ये वाला एसी टाल preparation करना चाहें ये भी ठीक है जो दूसरा method में बताने लगा हूँ direct method वो भी आप कर सकते है आप सबसे पहले लिक लेए बेटा LD height LD height का formula है H3C C double bond OH this is acetaldehyde आप इसमें addition करवाने जा रहे है ethyl alcohol की HO C2H5 इसी तरह बेटा HO C2H5 in the presence of dry HCl dry HCl hydrochloric acid आपने dry farm में ले लेना है मतलब कि हम 2 ethyl alcohol के molecules को estaldehyde में add करते हैं बेटे जैसी हम addition करवाएंगे तो यह bond तूटने के बाद यहां से water release होजएगा यह water बेटे रिलीज होजएगा जैसी water release होजएगा यह bond break होगा तो उसके नतीजे में जो हमें product भी लेगी वो product होगी H3C COC2H5 यह वाला OC2H5 नीछे बेटे H OC2H5 this is called acetal acetal यह आपको product मिल जाएगे ठीक है यह वाला भी method कर सकते हों यह method से भी आप कर सकते हों इसको अगर आप reverse करोगे मतलब अगर आप इसको plus water plus water अगर आप इसको as a reactants के तोर पे ले लें तो product में हमें यह मिल जाएगा ठीक है आपकी book में एक चीज़ मेंचन है कि ketones यह reactions नहीं देते acetal अगर हमने बनाना है हमने LDH से ही बनाना है हमें ketones acetal नहीं बनाना लेकिन बेटा मैंने इस पे ज़रा तहकीग की है इस पे मैंने research की है different books है मैंने यह देखा है तो book से मुझे यह पता चला है कि ketones भी reaction दे सकते है ketones की मदद से भी हम acetal बना सकते है ठीक है लेकिन आपने अपनी book को ही follow करना है क्योंकि exam में जो paper mark होते है वो according to your books ही होंगे ठीक है तो आपने भी acetal अगर बनाना है तो इस acetaldehyde या formaldehyde या propone ldehyde से बना लेना है propion ldehyde से ठीक है आपने acetal नहीं लेना उसमें पिटा इसके बाद हम discuss करेंगे next इसका topic next topic हमारा ldehyde और ketones की oxidation और reduction के बारे में है ये भी हमारे short questions ही है जो हम अब discuss करने जा रहे है तो इसमें हम सबसे पहले अपने topic को highlight करेंगे हम लिखेंगे oxidation oxidation plus reduction of ldehyde ldehyde plus ketones oxidation और reduction की definition से तो आप familiar ही होंगे कि oxidation का मतलब होता है addition of oxygen reduction का मतलब होता है removal of oxygen और oxidation में addition of removal of hydrogen और removal of electron भी इसकी definition में हम increase कर सकते हैं और reduction की definition में removal of oxygen addition of hydrogen addition of electron इसका reduction बीटा oxidation reduction हमने करवानी है ldehyde or ketones की oxidation reduction करवाने के लिए आपने statement याद रखने नहीं है आपको काम आईगी और आपके knowledge में भी इजाप होगा बीटे याद रखें जब भी आप alcohol की जब भी alcohol की oxidation की जाती है जब भी alcohol की oxidation की जाएगी उसके नतीजे में हमें ldehyde या ketone मिलेगा ldehyde plus ketone ये आपने बीटे alcohol chapter 11 में पढ़ा भी है कि alcohol 3 किसम का primary is secondary tertiary tertiary alcohol की जब हम oxidation या dehydration करते हैं तो हमे ketone मिलता है उसके नतीजे में बीटे जब हम ldehyde और ketones की oxidation करेंगे अगर हम ldehyde और ketone की further अगर हम oxidation कर ले तो इसके नतीजे में हमें carboxylic acid मिलता है carboxylic acid carboxylic acid ठीक है ये आपने हम याद रख लेना है अगर इसी reaction को हम reverse करें हैं reverse reverse से मुराद ये बेटे कि अगर हम carboxylic acid की अगर हम carboxylic acid की reduction करें reduction तो उसके नतीजे में हमें ldehyde और ketones मिलेगा और अगर हम ldehyde और ketones की reduction करें तो हमें क्या मिलेगा reduction अल्कोहल मिलेगा एक चीज़ तो इस statement से clear है के aldehyde ketones की oxidation से carboxylic acid मिलता है और aldehyde ketones की reduction से हमें अल्कोहल मिलता है ये हमने पढ़ने है oxidation and reduction of aldehyde and ketones सबसे पहले हम discuss करेंगे बिटे oxidation of aldehyde and ketones oxidation of aldehyde and ketones aldehyde plus ketones students कुछ students ने ये complaint की है कि हमें लिखावा ठीक से नजर नहीं आता तो बिटे आप quality को जब तक increase नहीं करेंगे आप लेक्चर I think के 740 या 720 पे अगर आप चलाएं तो quality भी अच्छी होगी और आपको board की visibility भी प्रापर नजर आएंगी तो kindly बिटा आप settings में जाके जो quality होती है quality option है उसको जरा increase करने तो आपको board नजर आएगा ठीक से तो oxidation अब हमने करनी है aldehyde and ketones की मैंने definition में पहले बता दिया कि oxidation का मतलब होता है addition of oxygen ठीके बिटा अगर हमने oxygen की addition करवानी है तो इसके लिए हमें help भी चाहिए जिसका नाम है oxidizing agent oxidation करवाने के लिए हमेशा oxidizing agent से help लेना पड़ती है तो बैटे आपने सबसे पहले oxidizing agent बताने है oxidizing agent दो किसम की होते हैं weak भी होते हैं और strong भी होते हैं तो हम लिक लेते हैं first of all strong oxidizing agent strong oxidizing agent oxidizing agents बैटे strong oxidizing agents में सबसे पहले नाम आता है K2Cr2O7 plus H2SO4 यह strong oxidizing agent है दूसरा आप note कर ले KmO4 KmO4 plus H2SO4 यह भी strong oxidizing agent है number 3 पे dilute NH3 है या dilute nitric acid HNO3 यह तीनों हमारे पास strong oxidizing agent होते हैं इनके मुझूदगी में oxidation immediately हो जाती है इसी तरह बैटे अगर हम देखें तो कुछ हमारे पास weak oxidizing agent होते हैं weak oxidizing agent oxidizing agents यह for the sake of knowledge बैटे यह आप चीज़ें यह नोट कर लीजेगा आपको काम आएगी इसमें first of all हम लिख सकते हैं tollens reagent अपने 10th class में इसका नाम सुनोगा tollens reagent यह weak oxidizing agent है tollens reagent असल मिक्सर होते है silver nitrate agNO3 plus ammonium hydroxide का इसको tollens reagent का जाता है और यह weak oxidizing agent है secondly बैटा हम ले लेते हैं failing solution failing solution failing solution बैटे यह भी weak oxidizing agent है और यह असल में cupric chloride cupric chloride CuCl2 plus sodium hydroxide plus tartaric acid tartaric acid यह इसके mixture को का जाता है failing solution यह भी हमारे पास weak oxidizing agent है third weak oxidizing agent होते है benedict solution benedict solution बैटे इसका भी फार्मूला है CuCl2 plus NaOH plus citric acid citric acid उसमें tartaric acid है इसमें citric acid है बागी दोनों की composition से में तो बैटे यह भी oxidizing agents है यह भी oxidizing agents है यह weak oxidizing agent है वो strong oxidizing agent है और एक चीज़ अपने जहन में रखें कि जो aldehyde है उनकी oxidation असान है aldehyde की oxidation को कोई problem नहीं है लेकिन ketone की oxidation में थोड़ी सी problem आती है क्योंकि ketone एक stable molecule है ketone की oxidation असानी से होनी सकती अगर आप फार्मूले पे तबज़ा दें तो aldehyde का फार्मूला है बेटा RC double bond OH ketone का फार्मूला होता है RC double bond OR तो आप देखें ketone के case में दो R ने दो alkyl group ने carbonyl group को cover कर लिया है जिसकी वज़ा से उसकी जो reactivity है उसकी जो stability है बेटे वो reactivity उसकी काम हो गई है stability उसकी बढ़ गई है मतब कि इस carbonyl group अब save है ये save हो चुका है दो guard, दो बड़े molecules दो एक methyl group ने इसको cover कर लिया है जिसकी वज़ा से इसकी stability enhance कर गई है अगर आप eldihyde के case में देखें तो eldihyde के case में हमें सिर्फ H मिलता है बेटा और H इतना ज्यादा stability प्रवाइड नहीं करता है जितनी R stability प्रवाइड करता है अगर हमें ketones की oxidation करवानी है तो बेटे हमें कभी भी weak oxidizing agent नहीं लेने point should be noted आप इसको note करें बेटे के ketone की oxidation के लिए हमें strong oxidizing agents चाहिए ketones की oxidation के लिए अगर eldihyde की oxidation कर लिए दोनों चलेंगे हम weak भी ले सकते हैं हम strong भी इस्तमाल कर सकते हैं but eldihyde के case में but ketones के case में हमारी मजबूरी है यह compulsion है we have to use strong oxidizing agent ताकि उसकी oxidation असान हो जाए तो बिटे हम सबसे पहले oxidation कर लेते हैं eldihyde की फिर हम oxidation की try करेंगे ketones की तो हम heading दे देते हैं oxidation of oxidation of eldihyde मैंने आपको अभी mention किया कि eldihyde की oxidation करवाने के लिए हम दोनों oxidizing agent ले सकते हैं strong भी और weak भी तो बिटे असल में अगर हमें oxidation करवानी है तो हमें oxygen भी चाहिए यह oxygen हमें provide कौन करेगा oxygen हमें कहां से मिलेगी असल में oxidizing agents का काम क्या होता है oxidizing agents का काम यह है free oxygen provide करना यह हम देखते है oxygen हमें कहां से आती है यह हमारे पास है beta K2 CR2O7 plus 4H2SO4 इसके नतिजे में हमें एक product मिलेगी K2SO4 क्योंकि यह positive charge यह negative charge है plus CR2SO4 price तीन sulfate chromate के साथ यह add कर जाएंगे plus तीन water molecule बेटे हैं इसमें से release होते हैं plus यह free oxygen हमें मिलती है जब भी K2CR2O7 plus H2SO4 का reaction होगा तो बेटे इसके reaction के नतिजे में हमें atomic oxygen मिलेगी this oxygen is used for this oxygen is useful for oxidation यह oxygen तो oxidation के लिए हमें चाहिए यानि इस reaction से हमें एक चीज समझ आई कि oxidizing agents का काम यह है free oxygen provide करना जब free oxygen मिल जाएगी तो पिर हमें कोई problem नहीं हमें oxygen मिल गई बेटे हम oxidation कर लेते हैं सबसे पहले formaldehyde की formaldehyde का formula है H C double bond OH इसके हम oxidation करवाएंगे in the presence of same catalyst यह ले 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 आप या आप strong वाले ले ले अगर हम strong use करें तो हम लिखेंगे K2 K2 C R2 O7 और H2SO4 यह इनका आप reaction करवाएंगे तो बेटे मैंने यहां statement में लिखा है के aldehyde ketone के oxidation से carboxylic acid मिलता है तो इसके नतीजे में हमें product मिलेगी H C O O H formic acid क्योंकि oxygen ने add हो जाना है बेटा जो oxygen add हो जेगी तो यह H C O O H formic acid इसी तरह आप oxidation करवा सकते हो बेटे acetaldehyde की acetaldehyde का formula है CH3C double bond O H in the presence of same catalyst अगरा आप लेने बेटे तो इसके नतीजे में हमें acetic acid मिलेगा और acetic acid का हमारे पास formula होता है CH3C double O H plus acetic acid यह इसका नाम है यह oxidation होगी तो एक चीज़ तो हमने सीख ली कि जब भी हम oxidation करवाते हैं aldehyde की तो इसके नतीजे में हमें carboxylic acid मिलता है next बेटा हम oxidation करवाएंगे अब ketones की oxidation of ketones इसकी reactivity में मैंने आपको पहले बता दिया मैं दुबारा बता रहा हूँ बेटे कि किटोन की oxidation के लिए हमें required है strong oxidizing agent weak oxidizing agent का ये काम ही नहीं है कि वो oxidation करवा सके किसकी ketones की उसकी वज़ा मैंने आपको बता दी कि किटोन के दोनों तरफ एक बड़े groups लगे हूए हैं जो के resistance प्रोवाइड करते हैं oxidation करवाने के लिए तो बेटा ketones भी दो किसम के होते हैं symmetrical और unsymmetrical सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं symmetrical symmetrical ketones symmetrical ketones में आप ये जान चुके हैं पहले भी कि symmetrical ketones में हम कार्बनाइल के दोनों तरफ कार्बन की तदाद को सेम रखते हैं ये देखें अगर आप ये acetone CH3 C double bond O CH3 बेटा ये हमारे पास symmetrical ketones है जो कार्बनाइल ग्रूप है उसके दोनों तरफ कार्बन की ददाद सेम है यानि या राइट साइड पे भी एक कार्बन है और लेफट साइड पे भी एक कार्बन है तो ये symmetry शो करेगा इसी तरह आप symmetrical ketones की एक और example ले ले ये CH3 CH2 C double bond O CH2 CH3 ये भी हमारे पास symmetrical ketones है क्योंकि जो कार्बनाइल की रूप है उसके left side पे भी दो कार्बन है राइट साइड पे दो कार्बन है इसका आयूप एक नेम क्या होगा इसका आयूप एक नेम है ये symmetrical ketones है अब हम बात करेंगे unsymmetrical ketones की unsymmetrical ketones इसकी reverse होगा unsymmetrical ketones unsymmetrical ketones unsymmetrical ketones में बेटे हमने ऐसे कार्बनाइल ग्रूप के साथ कार्बन की चेहन लगानी है जिसमें unequality हो जिसे के आप ले ले CH3 C double bond O CH2 CH3 ये जो ब्यूटा नोन है ये unsymmetrical ketones है क्योंके कार्बनाइल के कार्बन के right side पे दो कार्बन हैं left side पे एक कार्बन है तो ये इसकी symmetry disturb हो गई है तो बेटा आप first of all हम oxidation करवाएंगे symmetrical ketones की than unsymmetrical ketones की तो symmetrical ketones हम ले लेते हैं symmetrical ketones का formula है CH3 C double bond O CH3 plus oxygen in the presence of K2 Cr2 O7 plus H2 is support की कहानी मैंने आपको पहले ही सुना दी है किसका काम किया जो जैसी बेटा oxidation होगी तो याद रखें बेटे ये जो कार्बनाइल का ये कार्बनाइल के साथ जो कार्बन है ये वाला इनकी मुझूदकी में बेटा ये bond टूटेगा ठीक है जैसी bond टूटेगा तो एक हमें product मिलेगी CH3 C double bond OH acetic acid plus secondly हमें product मिलेगी formic acid ये bond टोडने या ये bond टोडने बेटे जब ये bond टूट जाता है तो हमारे पास ये बनता है CH3 C double bond OH यहां से को यहां से एक H CH3 C double bond OH ये वाला O ये H acetic acid यहां पे हमारे पास क्या बज़ गया बेटे यहां पे बज़ चुका है CH2 ठीक है जब दो oxygen यहां पे दो oxygen remaining है जब दो oxygen इसमें add हो जाएंगी तो ये बनेगा H C double OH इसका नाम है acetic acid या ethanoic acid ethanoic acid ethanoic acid इसका नाम है बेटा methanoic acid methanoic acid यह आपने याद कर लिए आप इसकी गहराई में न आ जाएं कि इसका mechanism क्या है हमसे demand नहीं है अलगे इसके बेटे एक proper mechanism होता है उस mechanism के तहत आप इसके addition करवाती हो लेकिन हमारे syllabus में mention नहीं है तो फिर हम इसमें अपना time waste नहीं करेंगे आपने यह reaction याद करने नहीं कि symmetrical ketone से हमें ethanoic acid और metanoic acid में मिल सकता है अगर symmetrical ketone में हम ऐसी टोन लें तो अब हम oxidation करवाने की कोशिश करते हैं unsymmetrical ketones की unsymmetrical ketones CH3 C double bond O CH2 CH3 plus बिटा इसमें दो possibilities है same catalyst जो अपने उपर लिया है possibility यह है कि इसमें हमने bond वो तोड नहीं इसमें अगर तो यह bond तूटता है अगर तो यह bond तूटता है इसके नतीजे में हमें जो products मिलती है suppose की oxidation करवाते हैं बेटे यह वाला bond तूट जाए तो product हमें मिलेगी CH3 CH2 C double bond OH plus HC double bond ONA यह दो products हमें मिलेगी दुबारा देख लें बेटे अगर यह bond तूट जाता है तो CH3 CH2 C double bond O यहां से एक oxygen इसका नाम क्या है 1,2,3 propanoic acid propanoic acid और यह farmic acid यह methanoic acid बेटा दूसरी इसमें possibility है के अगर हम CH3 double bond O CH2 CH3 plus in the presence of same catalyst then possibility के यह अब यह possibility है के अगर हम यह वाला bond तोड़े यह depend करता है conditions पे अगर हम यह वाला bond तोड़े तो बेटे हमारे पास product मिनेगी CH3 C double bond O H प्लास CH3 C double bond O Ester Dehyde मिल जाएगी देखे बेटे यह भी unsymmetrical ketone है यह भी unsymmetrical ketone है अगर तो यह कार्बनाईल कार्बन के साथ वाला bond तोड़ा जाए जिसमें कार्बन की तदाद काम है तो इसके नतीजे में propanoic acid और farmic acid मिलता है अगर हम बेटे यह वाला बहान तोड़े तो CH3 C double O यहाँ से एक oxygen यहाँ से एक hydrogen C double O H और दूसरा CH3 यहाँ क्योंकि एक hydrogen वहाँ shift हो जाएगा CH3 C यहाँ से 2 oxygen O O यह H तो इसके नतीजे में हमारे पास 2 acetaldehyde या ethanol मिलेंगे अमिद करता हूँ बेटे आपको यह बात समझ आई होगी आप इस बात को बार बार वीडियो को बैक करके इस reactions को दुबारा समझें और इसको आपने प्रिपेर भी करना है sometime question यह भी आज़त है कि आप symmetrical ketones लेके propanoic acid बनाएं या formic acid बनाएं या questions इस सुरत में भी आ सकता है कि आप uns symmetrical ketone लेके दो SLD हाइट बनाएं जब तक आप यह practice नहीं करेंगे बेटे आपको यह बनाना और यह products बनाना नहीं आएगा इंशाला जो हमारा next lecture होगा वो इस chapter का last lecture होगा तो next lectures पे जाने से पहले बेटे आपने कुछ homework भी करना है और आपको homework है कि आपने यह जो lecture है बेटा इसको two times लिखना भी है two times लिखने के बाद आपने यह मुझे send करना है मुझे soft copy में आपने यह भेजना है लाजमी क्योंकि आपकी attendance भी mark होती है और कुछ students regularly homework अपना send भी करते हैं और मुझे students यह काम नहीं भी कर रहे तो बैटे उनकी absentees होगी absentees पे फिर definitely यह तो एक अच्छा sign नहीं होता student के लिए ठीक है तो इंशालों next lecture में मिलते हैं मैटा तब तक के लिए assalamualaikum warahmatullah झालों